नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फ़र्स्ट क्लास की एडमिशन का जो लॉटरी ड्रा है वो कब निकल रहा है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, Kendriya Vidyalaya में दाखिले संबंधित इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो शुरू करते हैं। तो आप सभी को पता है कि Kendriya Vidyalaya में फ़र्स्ट क्लास की एडमिशन का जो ऑनलाइन प्रोसेस था वो 20 जुलाई 20 जुलाई 2020 से लेके 7 अगस्त 2020 तक था। तो तो अब सभी को इंतज़ार है कि फ़र्स्ट क्लास का जो लॉटरी का रिज़ल्ट कब निकल रहा है। तो तो फ्रेंड्स, आपने जिस भी Kendriya Vidyalaya में अप्लाई किया है, आपको पता है कि जो ऑनलाइन प्रोसेस में जो फॉर्म में तीन ऑप्शन थे, हम तीन Kendriya Vidyalaya में अप्लाई कर सकते थे। जिस अगर आपने एक में अप्लाई किया है या दो में या तीनों में ही अगर आपने अप्लाई किया है तो तीनों Kendriya Vidyalaya की जो वेबसाइट पे जो उसका जो रिज़ल्ट है, लॉटरी का जो रिज़ल्ट है, वो 11 अगस्त 2020 को साढ़े बारह बजे से लेके डेढ़ बजे के बीच जो है अपलोड कर दिया जाएगा। तो आप इस रिज़ल्ट को आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा है कि अभिभावक 12 अगस्त 2020 को प्रातः 6 बजे से आवेदन की स्थिति पर क्लिक करके विभिन्न प्रवेश श्रेणियों के लिए आयोजित की गई लॉटरी में अपने आवेदन की स्थिति ज्ञात कर सकते हैं। और आपको वहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस पे जाके अपना एप्लीकेशन जो आपका आईडी नंबर है वो आप फीड करेंगे, उसमें डेट ऑफ बर्थ और अपना मोबाइल नंबर फीड करोगे तो उसमें आपका जो एप्लीकेशन का स्टेटस है वो क्लियर हो जाएगा। अगर आपके बच्चे का वहाँ पे लॉटरी में अगर आपके बच्चे का नाम आ जाता है, उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी, वो हम इसे आगे डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे का लॉटरी में नाम आ जाता है तो कुछ जो डॉक्यूमेंट है जो आपको वहाँ पे सबमिट कराने पड़ेंगे स्कूल में, वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले है self declaration distance between school and residence. Second है सर्विस सर्टिफिकेट। अगर आप गवर्नमेंट में सर्विस करते हो, सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हो, तो आपका यहाँ पे सर्विस सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आप स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हो तो format service certificate state government. अगर आपने सिंगल गर्ल चाइल्ड में अप्लाई किया है तो उसके लिए आपको एफिडेविट की ज़रूरत पड़ेगी। Affidavit for single girl child died in herness certificate, अगर किसी की सर्विस के दौरान डेथ हो चुकी है तो उस कैटेगरी में अगर आपने अप्लाई किया है तो आपको डाइड इन हेयरनेस सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपकी ट्रांसफ़र हुई है तो आपका ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट चाहिए। तो जैसे हम यहाँ पे फर्स्ट क्लिक करते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन, तो फ्रेंड्स जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास ये सर्टिफिकेट आ जाएगा, self declaration for distance between school and residence. इसमें आ जाएगा बच्चे का नाम, फादर या mother of, bearing application submission code, जो एप्लीकेशन का सबमिशन जिसमें आपने एप्लीकेशन सबमिशन की थी उसका जो कोड है, और declare the radial distance between school and our residence, यहाँ पे आपको फिल करना है और यहाँ पे पेरेंट्स के साइन होंगे और आपने डेट मेंशन करनी है। नेक्स्ट सर्टिफिकेट है सर्विस सर्टिफिकेट। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं तो आप सर्विस में हैं तो ये यहाँ पे आप फिल करोगे, श्री मान या श्रीमती डैश कार्यालय मंत्रालय से नियमित कर्मचारी के रूप में कार्य करते हैं। यहाँ पे आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में फॉर्मेट दिया हुआ है, आप यहाँ पे फिल करके और यहाँ पे सिग्नेचर करवा के आप वहाँ पे सबमिट करवा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, तो अगर आप स्टेट एम्प्लॉई हैं तो आपको जो सर्विस सर्टिफिकेट चाहिए स्टेट गवर्नमेंट राज्य सरकार, तो यहाँ पे आप सर्टिफाइड करेंगे कि इज़ आप वर्किंग, आप इस पोस्ट पे हैं, और यहाँ पे आप कार्यालय के साइन करवाएंगे और यहाँ पे स्थान और डेट। इसके नेक्स्ट देख तो फ्रेंड्स अगर आपने सिंगल गर्ल चाइल्ड में अप्लाई किया है तो यहाँ पे एक हंड्रेड रुपीज़ का जो स्टाम्प पेपर है नोटरी से टेस्टेड करवाना होगा। यहाँ पे आप मेंशन करोगे कि my name या एज्ड, और आप ये काम करते हैं, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ है, और इस यहाँ पे जो है बच्चे का नाम आएगा, is the only girl child in my family. तो नोटरी के साइन करवा के और सिग्नेचर होंगे फादर और मदर के, और ये आप तैयार करवा के स्कूल में सबमिट करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र हुई है, certificate of number of transfer, अगर आपकी ट्रांसफ़र हुई है तो आप ये फॉर्म फिल करके विद्यालय में जमा आपको करवाना पड़ेगा अगर आपने इस कैटेगरी में अप्लाई किया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. जय हिंद।